नमस्कार दोस्तों, मैं Dr Kuldeep Jangid एक बार फिर से आपका अपने YouTube channel doctor Kuldeep Jangid homeopathy में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम बात करेंगे आंख से रिलेटेड एक ऐसी डिजीज़ के बारे में जिसको आपने अक्सर देखा होगा किसी न किसी पेशेंट में, या तो आपके परिवार में या किसी आपके मित्र को। दोस्तों, इसमें क्या होता है कि आपकी आंख जो होती है, आंख के ऊपर जो साइड में है, यहाँ से अगर हम बात करें तो जहाँ से आपके नाक और आंख के बीच का जो एक जॉइंट होता है, जो यहाँ से एक एक मांस का एक टुकड़ा सा होता है, ऐसा लगता है कि वो कुछ मांस बढ़ रहा है, वो मांस आपका बढ़ता हुआ आपकी आंख के ऊपर आ जाता है। दोस्तों, अगर ऐसी कंडीशन दिख रही है तो इसको बोलते हैं Pterygium. दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि आखिर टेरीजीम क्या होता है, क्या इसके कारण है, क्या इसके साइन और सिम्टम होते हैं कि आप उसको पहचान सकें, और इसका homoeopathy में क्या बेस्ट ट्रीटमेंट अवेलेबल है कि आपको इसकी आँख की सर्जरी नहीं करानी पड़े। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं कि टेरीजीम आखिर होता क्या है। दोस्तों, जो टेरीजीम डिजीज़ है, इस डिजीज़ को नाखूना रोग भी कहते हैं। और ये जो टेरीजीम डिजीज़ है, इसमें क्या होता है कि आपकी जो आँख होती है, आँख के ऊपर एक मांस की एक जो ओवरग्रोथ होती है वो होना शुरू हो जाती है। दोस्तों, आपकी आंख जो होती है, आंख को अगर आप एक्सटर्नली अगर आप देखेंगे तो आपके इसमें कुछ पार्ट्स देखने को मिलेंगे, जैसे कि जो आपकी आंख का बीच का जो भाग है जहाँ पे बिल्कुल काला घेरा दिखता है, इसको बोलते हैं कॉर्निया। और यह जो चारों तरफ इसकी जो वाइट जो पार्ट होता है इसको बोलते हैं स्क्लेरा। दोस्तों, इसी तरह से इसके ऊपर एक झिल्ली सी होती है जो कि अगर आप देखेंगे थोड़ी सी आपको आंख और जो नाक का जो ये बीच वाला जो पोर्शन होता है, ये वाला पोर्शन, यहाँ पर आप देखेंगे वहाँ पे एक लाल लाल आपको एक थोड़ी सी मोटी स्किन दिखती है, इस स्किन को बोलते हैं कंजक्टिवा। दोस्तों, यह इसके आंख के कुछ पार्ट जो, जो कि आपको देखने को मिलते हैं। दोस्तों, इसमें क्या होगा कि जब कभी भी आपको टेरीजीम या नाखूना रोग जो होगा, उसमें क्या होगा कि आपकी जो ये कंजक्टिवा जो एक मेम्ब्रेन होती है, यह मेम्ब्रेन में एक ओवर ग्रोथ होना शुरू हो जाती है और यह यहाँ से आँख के इस किनारे से होती हुई आपको आगे बढ़ती है और यहाँ से आगे बढ़ते हुए ये आपके धीरे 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 ये काले वाला जो घेरा होता है कॉर्निया, कॉर्निया वाले एरिया की तरफ, उस घेरे की तरफ ये बढ़ती है और वहाँ पर धीरे धीरे इसका एक ओवरग्रोथ होना शुरू हो जाती है, वहाँ पर भी ये अपना डिपॉजिट होना शुरू हो जाती है। दोस्तों, इस तरह से जब आप देखते हैं कि वहाँ पर आपको ओवरग्रोथ दिख रही है, वहाँ पे ऐसा लगेगा कुछ मांस जमा हो गया है। दोस्तों, यही कंडीशन जो होती है इसी को बोलते हैं दोस्तों Pterygium. दोस्तों, जो Pterygium होती है यह एक non cancerous triangular fibrovascular overgrowth होती है, जो कि आपको जब आप उसमें आप क्लोजली अगर आप देखेंगे तो उसके अंदर आपको कुछ ब्लड वेसल्स पतली पतली बारीक बारीक आपको इसमें खून की कुछ नसें भी आपको देखने को मिलती है। दोस्तों, यह इसका जो कलर होता है यह पिंक, रेड या वाइट भी हो सकता है और यह आपकी एक आंख या दोनों आंखों में भी हो सकता है। दोस्तों, जब कभी भी आपको इस तरह की कंडीशन होती है डेवलप, तो आप जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं, ऑफ्थेल्मोलॉजिस्ट यानी आंखों के डॉक्टर के पास जाएंगे, तो इसमें हो सकता है आपको सर्जरी रिकमेंड करें। दोस्तों, अक्सर इसमें ऐसा देखने को मिलता है कि जब सर्जरी कराने के बाद में भी कभी-कभी ये डिजीज होती है वो वापस भी डेवलप हो सकती है। दोस्तों, अगर इसमें आप homoeopathy लेते हैं तो homoeopathy में इसको अगर इनिशियल स्टेज में आप स्टार्ट कर देते हैं तो आपको हो सकता है आपको सर्जरी की ज़रूरत ना पड़े। दोस्तों, अगर ये डिजीज़ अगर आगे बढ़ जाती है, आप इसमें लापरवाही करते हैं, तो हो सकता है आपकी आंखों का जो विज़न है वो विज़न भी इसमें आपका डिस्टर्ब हो सकता है। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट अब हम बात करते हैं कि आखिर आपको Pterygium जो डिजीज़ है उसके कारण क्या होता है। क्या ऐसा कारण होता है कि आपके आँख के अंदर ये मांस की ओवरग्रोथ होना शुरू हो जाती है, वहाँ पर ये इस तरह का जो मांस का एक जो डिपॉजिट होता है वो होना आपके आँख के ऊपर होना शुरू हो जाता है।
दोस्तों, इसका जो वैसे इसके कोई कारण प्रॉपरली ज्ञात नहीं है, बट ऐसा माना जाता है कि जिन लोगों को पॉल्यूशन का बहुत ज़्यादा एक्सपोजर होता है, यानी जो कुछ मार्केटिंग के जो पर्सनस हैं जिनको थोड़ा सा घूमना फिरना ज़्यादा पड़ता है, उनको धूप में भी जाना पड़ता है, तो ऐसा माना जाता है कि जो जो धूप की जो यूवी रेज होती है, ये you UV rays, in UV rays के एक्सपोजर के कारण ये डिजीज़ होती है वो डेवलप हो सकती है। उसमें आपकी जो स्किन के जो होती है, आंखों के अंदर की जो मेम्ब्रेन होती है, उसमें ओवरग्रोथ होना शुरू हो सकती है। दूसरा जो बड़ा कारण होता है दोस्तों, वो होता है पॉल्यूशन या मिट्टी, धूल मिट्टी। अगर आपका ऐसा काम है कि आपको बहुत ज़्यादा आपको धूल मिट्टी से आपको एक्सपोजर होता है, एक्सपोजर होता है, आपको आँख में बार बार मिट्टी जाती है, आपको पॉल्यूशन में आपको काम करना पड़ता है, तो ये सब कारण होते हैं जिसकी वजह से आपकी आंखों में या इस तरह की ओवरग्रोथ डेवलप हो जाती है और आपको टेरीजियम की जो डिजीज़ है वो डेवलप हो जाती है और वो उसके आप शिकार हो जाते हैं। दोस्तों, शुरू शुरू में तो हो सकता है आपको इसमें कोई ज़्यादा पर्टिकुलर कोई सिम्टम देखने को नहीं मिले, लेकिन जैसे जैसे समय बीतता है और ये जो डिजीज़ है वो पुरानी होती है, ओवरग्रोथ बढ़ती है, उसके साथ साथ आपकी आँख के अंदर आपको इचिंग हो सकती है, आपको आँख के अंदर आपको इरिटेशन हो सकता है, आपको आँख के अंदर रेडनेस आ सकती है। इस तरह के सिम्टम जो होते हैं वो भी आपको देखने को मिल सकते हैं। और ज़्यादा जब ये डिजीज़ बढ़ती है, अंदर की जो मेम्ब्रेन है ये मेम्ब्रेन ज़्यादा और ज़्यादा जब मोटी हो जाती है और यह आपकी जो कॉर्निया होती है, कॉर्निया को भी ये जब धीरे धीरे पूरा कवर करने लग जाती है, तो उस कंडीशन में आपकी आँख का विज़न जो होता है वो विज़न भी डिस्टर्ब हो सकता है। आपको हो सकता है आपको आगे जाकर देखने में भी परेशानी आए। दोस्तों, यह सारे जो सिम्टम होते हैं वो सिम्टम अगर आपको देखने को मिलते हैं तो ये टेरीजियम डिजीज़ के सिम्टम हो सकते हैं। आपको टेरिजियम डिजीज़ डेवलप हो रही है, आप इसको मान सकते हैं। दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि अगर आपको ऐसा क्या करें कि आपको टेरिजियम डिजीज़ ना हो, या अगर हो गई है तो आप इसको कैसे रख रखाव करें। दोस्तों, इसमें आपको जब कभी भी आपको इस तरह के सिम्टम आपको देखने को मिले तो, और आपका जो प्रोफेशन ऐसा है कि आपको बाहर बहुत ज़्यादा घूमना फिरना पड़ता है, आपको धूप से बहुत ज़्यादा एक्सपोज होता है, डस्ट, धूल मिट्टी, पॉल्यूशन से एक्सपोजर होता है, तो आप इसमें थोड़ा सा आप सन ग्लासेस का अगर आप यूज़ करेंगे तो आपके लिए बेहतर रहेगा। थोड़ा सा आप हाइजीन का ध्यान रखें, आंखों को अपने सन एक्सपोजर से बचाएं, धूल मिट्टी से बचाएं तो आपके लिए बेहतर रहता है। अगर इस तरह से आप अपनी आंखों को बचा कर चलते हैं तो आपके लिए टेरिजियम जो डिजीज़ है वो, वो अगर आपको डेवलप हो गई तो आप उसको काफ़ी हद तक उसको मैनेज कर सकते हैं। दोस्तों, जब कभी भी आपको आप लगता है कि आपको इस तरह के सिम्टम देखने को मिल रहे हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा एक बार सबसे पहले आप अपने आंखों के डॉक्टर को ज़रूर मिलें, ऑफ्थल्मोलॉजिस्ट को मिलें और जैसा वो कहते हैं आप उनको फॉलो करें। और उसके साथ साथ कुछ इसमें homoeopathy मेडिसिन हैं जो अगर आप लेते हैं इनिशियल स्टेज में तो आपको आपको बहुत अच्छे इसके रिजल्ट मिलते हैं। दोस्तों, होता क्या है, जब कभी भी आप आंखों के डॉक्टर के पास जाएंगे आपको इस तरह की डिजीज़ में, तो आपको हो सकता है वो आपको सर्जरी रिकमेंड करें। दोस्तों, इसमें सर्जरी के बाद में भी कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि आपको ये डिजीज़ जो होती है ये वापस भी डेवलप हो जाती है। लेकिन दोस्तों, इनिशियल स्टेज में अगर आप होम्योपैथी लेते हैं तो हो सकता है आपको सर्जरी की ज़रूरत नहीं पड़े और बिना सर्जरी के भी आप अपने इस डिजीज़ से मुक्ति पा सकते हैं। होम्योपैथी में इसके लिए बहुत अच्छे रिजल्ट्स होते हैं दोस्तों। लेकिन जब कभी भी आपको स्किन अगर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, इरिटेशन होता है, रेडनेस आ जाती है, देखने में दिक्कत आ रही है, तो तुरंत आपको अपने आंखों डॉक्टर को ज़रूर मिलना चाहिए और वो जैसा कहते हैं उनको फॉलो भी करना चाहिए। साथ साथ होम्योपैथी आप कंटिन्यू रखें।
दोस्तों, इसमें अगर होम्योपैथी मेडिसिन की बात करें तो सबसे पहले इसमें जो ट्रीटमेंट स्टार्ट करना होता है वह है इसकी Thuja 1M। दोस्तों, जहाँ कहीं भी, भी आपको अगर ओवरग्रोथ दिखती है तो वहाँ पर आपको थूजा का बहुत अच्छा इसमें एक रोल देखने को मिलता है। Thuja 1M से इसमें ट्रीटमेंट स्टार्ट करना है और Thuja 1M को लेने का तरीका होता है, इसमें वीक में केवल एक डोज लेना होता है, तीन बूंद डायरेक्ट जीभ पर आपको लेनी होती है। जैसे मान लीजिए आपने संडे को लिया, नेक्स्ट आपको संडे को ही वापस मॉर्निंग में आपको इसको रिपीट करना होता है। इस तरह से Thuja 1M से आपको ट्रीटमेंट स्टार्ट करना होता है। नेक्स्ट जो मेडिसिन है जिसके कि इसमें बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं वो है Sulphur 30। Sulphur 30 को भी आपको इसमें वीक में केवल एक डोज लेना होता है। मान लीजिए Thuja 1M आप संडे को ले रहे हैं तो Sulphur 30 आप इसमें वेनसडे को आप ले सकते हैं। दोस्तों, वेनसडे को आपने लिया है, वापस नेक्स्ट वेनसडे को ही तीन बूंद मॉर्निंग में आपको डायरेक्ट टंग पे आपको इसको रिपीट करना होता है। दोस्तों, नेक्स्ट जो मेडिसिन है जिसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं वो है Cannabis सटाइवा 30। दोस्तों, Cannabis सटाइवा 30 को लेने का तरीका होता है तीन तीन बूंद डायरेक्ट जीभ पर दिन में तीन बार। इसके भी टेरीजियम डिजीज बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। एक और जो मेडिसिन है जिसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं वो है Ratahnia 30। Ratahnia 30 भी टेरीजियम की एक बहुत ही खास दवा है। Ratahnia 30 को भी लेने का तरीका होता है तीन तीन बूंद डायरेक्ट जीभ पर दिन में तीन बार। दोस्तों, इसके बाद में जो नेक्स्ट मेडिसिन है जिसके कि बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं वो है Zincum met 30। Zincum met 30 को भी लेने का तरीका होता है तीन तीन बूंद डायरेक्ट जीभ पर दिन में तीन बार। Zincum met 30 के भी मैं कहूँगा इसकी एक, एक खास दवा है, इसकी एक स्पेसिफिक दवा है। दोस्तों, यह इसकी आ, कुछ मुख्य मुख्य होम्योपैथी मेडिसिन हैं जिसके कि बहुत अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलते हैं टेरीजियम डिजीज़ में। दोस्तों, यहाँ पे जो भी मेडिसिन बताई जा रही है यह एक होम्योपैथी की बहुत ही जानी मानी बुक में से सारी जानकारी ली गई है। दोस्तों, इसके अलावा और भी बहुत सारी मेडिसिन होती है जिसके कि आपके सिम्टम के अनुसार आपको सिलेक्शन किया जाता है। इसलिए आप कोई भी होम्योपैथी मेडिसिन लें, हमेशा अपने आसपास जो होम्योपैथी डॉक्टर होते हैं उनकी सलाह अनुसार लें तो बेहतर रहेगा। सेल्फ मेडिकेशन ना करें। यहाँ पे जो भी मेडिसिन बताई गई है आपके नॉलेज पर्पज़ के लिए है, सेल्फ मेडिकेशन के लिए नहीं है। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ आज मैंने आपके साथ में जो भी जानकारी शेयर की है आपको ये पसंद आई है और आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि मैं जैसे ही कोई नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ सके। Thank you.